नमस्कार बच्चों, आज के इस एपिसोड में, इस वीडियो में हम बात करेंगे क्लास 11th हिस्ट्री की और क्लास 11th हिस्ट्री की हमारी एनसीईआरटी की सीरीज़ को हम कंटिन्यू करेंगे। ये जो हमारी एनसीईआरटी की सीरीज़ है, इस सीरीज़ में हम क्या करें, इस सीरीज़ में हम आपके एनसीईआरटी के चैप्टर्स को ईजी लैंग्वेज में आपके साथ शेयर करें। यहाँ पे ईजी लैंग्वेज का मतलब यह है कि आपकी जो बुक्स है उसमें कंटेंट तो बहुत अच्छा दिया गया है, लेकिन उसकी लैंग्वेज थोड़ी सी डिफिकल्ट है। अगर आप सेल्फ स्टडी करते हो तो कंटेंट समझना इतना आसान नहीं होता, यानी कि काफ़ी कुछ ऐसा होगा जो आपको ठीक से समझ में नहीं आएगा। उसी कंटेंट को हम सिंप्लीफाई करके आपके साथ शेयर करने की कोशिश करते हैं। दूसरी चीज़, ये जो कंटेंट आपकी एनसीईआरटी की बुक्स में दिया गया है, हिस्ट्री की अगर हम बात करें तो उसमें ढाई कदम आगे चलते हैं, ढाई कदम पीछे चलते हैं, यानी कि काफ़ी कुछ ऐसा होता है जो सीक्वेंस के अकॉर्डिंग नहीं होता, यानी कि कुछ पहले की बात होती है, कुछ बाद की बात होती है, तो हम थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाते हैं। तो उसी कंटेंट को हम सीक्वेंस के अकॉर्डिंग सेट करते हैं, एक कहानी का फॉर्मेट लेकर के आपके साथ शेयर करते हैं ताकि आपको वो समझना आसान हो जाए। ओके, साथ ही साथ ये जो हमारी एनसीईआरटी की सीरीज होती है, इसमें हमारा मेन फोकस होता है आपके कंसेप्ट के ऊपर, क्योंकि कंसेप्ट इज द की. अगर आपके कंसेप्ट क्लियर हो जाते हैं, आपको फैक्ट्स ठीक से समझ में आ जाते हैं, इट मीन्स दैट आपके लिए कुछ भी मुश्किल नहीं रहेगा, आपके लिए सब कुछ ईजी हो जाएगा, आपके लिए इन चीज़ों को समझना आसान हो जाएगा। और जिस दिन आपके कंसेप्ट क्लियर हो गए, इट मीन्स दैट आपकी कनेक्टिविटी ठीक से सेट हो जाती है उस चैप्टर के साथ, उस सब्जेक्ट के साथ। और जिस दिन आपकी ये कनेक्टिविटी, ये सिग्नल ठीक से आने शुरू हो जाते हैं ना, उस दिन समझिए कि आप आगे जाने वाले हो, बहुत आगे जाने वाले हो, उस सब्जेक्ट में आप सबसे आगे जाने वाले हो। आज हम क्या बात करेंगे, आज इस वीडियो में, इस एपिसोड में हम बात करेंगे आपके हिस्ट्री के थर्ड चैप्टर की। आपका थर्ड चैप्टर है an empire across three continents, यानी कि तीन महाद्वीपों में फैला हुआ साम्राज्य, उसकी हम बात करेंगे। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि ये तीन महाद्वीपों में फैला हुआ साम्राज्य कौन सा है जिसकी हम बात करेंगे। उसके बाद उस साम्राज्य को हम देखेंगे कि ये कहाँ फैला हुआ था, उसकी क्या-क्या विशेषताएं थी, उसके पॉलिटिकल सिस्टम की बात करेंगे, राजनीतिक जीवन कैसा था, सामाजिक जीवन कैसा था, वहाँ की अर्थव्यवस्था कैसी थी, उसके पतन के कारण क्या थी, यानी कि सब कुछ हम जानेंगे। और सब कुछ कितने मिनट में, 35 टू 40 मिनट्स के आसपास का हमारा टाइम रहेगा जिसमें हम इसको कवर करने की कोशिश करेंगे। और होपफुली कि 80 टू 90% जो आपके कंसेप्ट है वो एक बार में ही क्लियर हो जाएंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं हम आज के इस एपिसोड की, इस वीडियो की और इस चैप्टर की। तो आज का जो हमारा चैप्टर है, तीन महाद्वीपों में फैला हुआ साम्राज्य, किस साम्राज्य की बात करने वाले हम बात करने वाले हैं रोमन साम्राज्य की। ये जो रोमन साम्राज्य, इसको तीन महाद्वीपों में फैला हुआ साम्राज्य कहा जाता है। ऐसा क्यों कहा जाता है कि रोमन साम्राज्य का जो फैलाव था वो आज के अधिकांश यूरोप में था, यानी कि लगभग यूं कह सकते हैं कि 90% के आसपास यूरोप को ये कवर कर रहा था। इसके साथ साथ पश्चिमी एशिया के कुछ देश इसमें शामिल थे और उत्तरी अफ्रीका है उसका कुछ भाग भी इसमें शामिल था। यानी कि तीन महाद्वीप हो गए ना, यूरोप हो गया, एशिया हो गया और अफ्रीका हो गया। तो ये तीन महाद्वीपों में फैला हुआ था, इसलिए इसे तीन महाद्वीपों का साम्राज्य कहा जाता है। तो इसी कारण से इसको क्या कहा जाता है, तीन महाद्वीपों का साम्राज्य। तो इसको हम थोड़ा सा मैप में देख लेते हैं ताकि आपको थोड़ा सा और अच्छे से समझ में आ जाए कि ये कहाँ पर फैला हुआ था। तो ये यहाँ पे जैसा कि आप अपनी स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे हो ये पार्ट आ गया यूरोप का, यानी कि यहाँ पे इंग्लैंड आ गया, यहाँ पे फ्रांस आ गया, यहाँ पे जर्मनी आ गया, यहाँ पे बात की जाए तो स्पेन आ गया, पुर्तगाल आ गया, इटली वगैरह आ गए, एथेंस, यूनान वगैरह आ गए, ये ये पार्ट आ गया यूरोप का। उसके बाद ये पार्ट आ गया आपका एशिया का, और यहाँ से अफ्रीका का पार्ट आ गया। बीच में रह गया हमारा मेडिटेरियन सी यानी कि भूमध्य सागर। तो इसीलिए इसको तीन महाद्वीपों में फैला हुआ साम्राज्य कहा जाता है। क्लियर। अब यहाँ पे एक छोटा सा वन मार्कर क्वेश्चन बनता है जो आपके एग्जाम में काफ़ी बार पूछा गया, बार बार रिपीट होता रहता है कि जो रोमन साम्राज्य, जिसको आप रोम साम्राज्य भी कह सकते हो, उसका हृदय किसे कहा जाता है। तो जो रोम साम्राज्य है वो कहाँ फैला हुआ था? वो यूरोप और अफ्रीका महाद्वीप है उसमें फैला हुआ था। थोड़ा सा हिस्सा किसका आता है? एशिया महाद्वीप का। इनके बीच में ये जो पार्ट थे ये अलग थे एक समुद्र के द्वारा। ओके, ये समुद्र कौन सा है? ये समुद्र है भूमध्य सागर। ओके, इसी भूमध्य सागर को रोमन या रोम साम्राज्य का हृदय कहा जाता है। ओके, एक बार फिर से देखिए कि कहाँ है ये भूमध्य सागर। ये अभी मैंने आपको दिखाया था कि ये वाला जो पार्ट है, ये यहाँ से देखिए कि ये वाला जो पार्ट है ये, ओके, लाइट ब्लू शेड में जो दिया गया ये भूमध्य सागर है। क्योंकि ये बीच में आ रहा है, इसके चारों तरफ ही रोमन या रोम साम्राज्य फैला हुआ था, तो इसे रोमन साम्राज्य का हृदय कहा जाता है। ओके, क्लियर। तो चलिए थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं और पता लगाते हैं कि इसका विस्तार कहाँ कहाँ था। तो रोम साम्राज्य के अगर विस्तार की बात करें तो रोम का साम्राज्य भूमध्य सागर और उत्तर तथा दक्षिण दोनों दिशाओं में सागर के आसपास स्थित जो प्रदेश थे उस पर इसका दबदबा या कब्जा था। यानी कि जो भूमध्य सागर था उसके चारों ओर कह सकते हैं कि उसके चारों ओर फैला हुआ था। उत्तर में साम्राज्य की सीमा का निर्धारण दो महानदियां करती थी, राइन और डेन्यूब था, उससे होता था। दक्षिण में सहारा जो मरुस्थल है वहां तक ये फैला हुआ था। इसकी उत्तरी सीमा है तो इसमें आ गए आपके राइन और डेन्यूब नदियां, और दक्षिण में आ गए थे जो सहारा डेजर्ट है वो फैला हुआ था। यूरोप और अफ्रीका के महाद्वीपों के बीच में जो भूमध्य सागर था ये भी यानी कि इसी का पार्ट था, दोनों के बीच में आ जाता था। इसके साथ साथ पश्चिम की तरफ जाएं तो यहाँ पे स्पेन और पूर्व की तरफ जाएं तो ये सीरिया तक फैला हुआ था। यानी कि इसमें आप ऐसे भी बता सकते हो कि रोम साम्राज्य, पहला पॉइंट लिखो कि रोम साम्राज्य है वो भूमध्य सागर के चारों तरफ फैला हुआ था। ठीक, दूसरा पॉइंट बता सकते हो कि ये तीन महाद्वीपों में फैला हुआ था। तीसरे में बता सकते हो कि कौन से तीन महाद्वीप थे, तो उसमें आप बताओगे कि इसमें तीन महाद्वीप थे। इसमें यूरोप का अधिकांश भाग था, जो अफ्रीका है उसका उत्तरी भाग शामिल था, एशिया है उसका पश्चिमी भाग शामिल था। ओके, और कहाँ था कि उत्तर में राइन और डेन्यूब नदियां इसकी सीमा बनाती थी, दक्षिण में जो सहारा डेजर्ट था वो उसकी सीमा बनाता था, जबकि पश्चिम में सीरिया इसकी सीमा बनाता था। तो इस तरीके से भी आप आसान सी लैंग्वेज में लिख सकते हो। ओके, तो ये तो बात हुई कि रोम साम्राज्य का विस्तार कितना था। अगर आपने मैप में ठीक से समझ लिया तो आपको इसको समझने की आवश्यकता नहीं है, नीड नहीं है, क्योंकि आप अपने आप ठीक तरीके से इसको लिख पाओगे।
अब बात आती है कि रोम साम्राज्य उसकी जानकारी के स्रोत क्या क्या है, यानी कि किस आधार पे हम ये कह सकते हैं कि इस टाइप से उसका विस्तार था, उसमें इस टाइप का राजनीतिक जीवन था, इस प्रकार का सामाजिक सांस्कृतिक ताना बाना था। तो इसकी जो जानकारी का, साम्राज्य की जानकारी का स्रोत है उसको हम तीन भागों में बांट सकते हैं। ओके, एक तो है पाठ्य सामग्री, यानी कि उस वक्त का साहित्य मिला है, उस साहित्य से हमें स्रोत, वो जो साहित्य है वो एक महत्वपूर्ण स्रोत है जिसे हमें महत्वपूर्ण जानकारियाँ प्राप्त होती है कि किस प्रकार की वहाँ पे कल्चर थी, किस प्रकार से वहाँ की शासन व्यवस्था थी, किस प्रकार के वहाँ पे रीति रिवाज थे, किस प्रकार की वहाँ पर संस्थाएं होती थी, वो सब कुछ हमें जानकारी मिलती है। एक विस्तृत हमें साहित्य मिला है उस दौर का। दूसरा, पढ़लेख या दस्तावेज हमें मिले हैं, यानी कि इस प्रकार के जैसे धातु के पढ़ लिखे हुए हमें दस्तावेज मिले हैं, या अन्य जो चट्टानी है तो वहाँ पर भी कुछ इस प्रकार के पढ़लेख मिले, तो उससे भी हमें बहुत कुछ जानकारी मिलती है रोमन साम्राज्य के बारे में। उसके बाद तीसरा जो स्रोत है जिससे हमें जानकारी मिलती है रोमन साम्राज्य के बारे में वो है भौतिक अवशेष, यानी कि उस काल के कुछ अवशेष मिले हैं खुदाई से, और उससे भी हम बहुत हद तक अंदाज़ा लगा सकते हैं कि उस प्रकार की उस समय की दशा और दिशा क्या थी। ओके, तो ये तीन महत्वपूर्ण स्रोत है जिसके बारे में थोड़ा सा आप विस्तार से भी लिख सकते हो कि अगर आवश्यकता पड़े तो। उसके बाद है कि वर्ष वृत्तांत, यहाँ पे जो दस्तावेज मिले हैं उसमें एक वर्ष वृत्तांत भी है, इस शब्द का प्रयोग किया गया आपके चैप्टर में, तो ये वन मार्कर के लिए इंपॉर्टेंट है कि ये वर्ष वृत्तांत क्या होता है कि रोम में समकालीन जो व्यक्ति थे उस वक्त, उस समय के, तो उस वक्त काल का प्रतिवर्ष लिखे जाने वाला जो वृत्तांत था उसे वर्ष वृत्तांत कहा जाता था। ओके, इस प्रकार से जैसे अपने यहाँ पर भी आता है, वार्षिकी आता है, मैगजीन वगैरह कुछ आती है, ईयरली कुछ इस टाइप की बुक्स आती है जिसमें पूरे साल की घटनाओं के बारे में दिया जाता है। तो इसी टाइप का वर्ष वृत्तांत होता था, एनल्स होते थे जो उस समय लिखा जाता था, यानी कि एक ट्रेंड था उस वक्त कि पूरे साल में क्या हुआ उसको लिखा जाता था। तो उस प्रकार के जो वर्ष वृत्तांत है उससे हमें उस दौर के बारे में बहुत कुछ हमें जानने का मौका मिला है। इसके साथ साथ पेपाराइस, जो पेपाइरस है, एक वर्ड आया आपके इसी के आसपास एक दिया हुआ कि ये पेपाइरिस क्या है। पेपाइरिस की बात करें तो एक सरकंडा जैसा पौधा होता है। ओके, सरकंडा जैसा, सरकंडा भी आपने नहीं देखा होगा, यूपी बिहार में आमतौर पे मिलता है। ओके, सरकंडा जैसा कि वो यूं कह सकते हैं कि जैसे आपका गन्ने का पौधा होता है तो उससे थोड़ा सा दुबला पतला होता है, यानी कि वो कुपोषण का शिकार होता है, तो उस टाइप का होता है। तो ये सरकंडे जैसा एक पौधा होता था जो मिस्र में नील नदी के किनारे उगा करता था, उसी से लेखन सामग्री तैयार की जाती है। यानी कि आपको तो नहीं पता, लेकिन जो आपके पीछे वाली पीढ़ी है वो तख्तियाँ लिखा करती थी। ठीक, आप अपने पेरेंट्स से पूछ सकते हो, पेरेंट्स से पूछिए, अपने फादर से, दादू से पूछिए, तो उनसे पूछोगे तो वो आपको बताएंगे कि हाँ तख्तियाँ लिखा जाती थी स्कूल में। तख्तियाँ जो लिखते थे वो कलम से लिखते थे, वो जो कलम होती थी वो सरकंडे से तैयार की जाती थी। तो उस दौर में जो पेपायरिस है वो एक सरकंडे जैसा पौधा था जो नील नदी के किनारे उगता था और उससे लेखन सामग्री तैयार की जाती थी और रोज़मर्रा की ज़िंदगी में उसका व्यापक प्रयोग किया जाता था। हजारों की संख्या में संविदा पत्र है, लेख है, संवाद पत्र है या सरकारी दस्तावेज है, वो इस दौर में जो हमें मिले हैं वो पेपायरिस से लिखे हुए मिले, यानी कि उसी सरकंडे की कलम से लिखे हुए मिले। ओके, तो ये वन मार्कर के लिए इंपॉर्टेंट है कि ये पेपायरिस क्या है, इसकी भी थोड़ी सी चर्चा की गई आपकी एनसीईआरटी की बुक में। ओके, तो यहाँ तक हमने समझ लिया कि ये साम्राज्य कहाँ था, किस प्रकार से हमें उसके बारे में जानकारी मिली है। अब हम एक एक करके उसके बारे में थोड़ा और डिटेल में जानने का प्रयास करेंगे। सबसे पहले कि ये जो रोमन साम्राज्य था इसको दो चरणों में बांटा गया। ओके, यानी कि इसका जब आप अध्ययन करेंगे तो दो चरणों में बांट सकते हैं, दोनों में काफी अंतर है। पहला पूर्ववर्ती चरण, दूसरा परवर्ती चरण। पूर्ववर्ती चरण और परवर्ती चरण। पूर्ववर्ती जो चरण या पूर्ववर्ती जो साम्राज्य वो कौन सा है कि तीसरी शताब्दी के मुख्य भाग तक की संपूर्ण अवधि को पूर्ववर्ती साम्राज्य कहा जाता है। यानी कि तीसरी शताब्दी तक जो साम्राज्य का भाग था रोमन साम्राज्य का, उसको पूर्ववर्ती साम्राज्य कहा जाता है। ओके, और उसके बाद को परवर्ती साम्राज्य कहा जाता है। तो जो पूर्ववर्ती साम्राज्य था उसमें क्या था कि उसमें जो समाज था, साम्राज्य जो था, उसमें विभिन्न प्रकार की श्रेणियों में बंटा हुआ था। क्या थे? एक तो उसमें सेनेटर होते थे, यानी कि सेनेट होते थे, उसके लिए कुछ सदस्य चुने जाते थे उस वक्त। ओके, तो एक तो सेनेटर होते थे, उनका अच्छी खासा रुतबा था समाज में, यूं कह सकते हैं धनी लोग होते थे। दूसरे होते अश्वारोही, उनकी भी अच्छी खासी इज्जत थी उस वक्त, क्योंकि घुड़सवार जो थे वो सेना का एक प्रमुख भाग होते थे। ओके, तीसरे होते थे अभिजात वर्ग, जो कुलीन वर्ग होते थे, जो कि धनी होते थे। ओके, यानी कि जमींदार वगैरह आ गए। और तीसरे होते थे फुअड़ निमंतर वर्ग और दास, यानी कि निमंतर वर्ग किसको कहा गया कि जो खेती करते थे, ओके, जो मजदूरी का काम करते थे, और एक दास थे, दास यानी कि जो गुलाम की तरह काम किया करवाया जाता है, यानी कि गुलाम की तरह उनको रखा जाता था। यानी कि वहां पे देखिए कि ये तीनों जो वर्ग थे ये धनी वर्ग थे, जबकि जो निमंतर वर्ग थे और दास जो थे उनके हालात बड़े खराब थे उस वक्त, क्योंकि उनको किसी प्रकार के अधिकार वगैरह प्राप्त नहीं थे और आर्थिक हालात भी उनके ज़्यादा अच्छे नहीं होते थे। यानी कि ये कब था, जो प्रारंभिक साम्राज्य था, रोमन साम्राज्य, तो उसमें इस तरीके से समाज बंटा हुआ था। उसके बाद अगर हम परवर्ती साम्राज्य की बात करें, यानी कि उसके बाद के अगर साम्राज्य की बात करें, तो ये परवर्ती साम्राज्य कौन सा होगा, जो तीसरी शताब्दी के बाद की अवधि है उसको परवर्ती साम्राज्य कहा जाता है, यानी कि 300 ईस्वी के बाद का। ओके, उसको क्या कहेंगे, परवर्ती साम्राज्य। उससे पहले वाला पूर्ववर्ती साम्राज्य। जो परवर्ती साम्राज्य था उसमें जो समाज था वो तीन वर्गों में बंट गया था। एक तो अभिजात वर्ग थे, जो धनी वर्ग आ गए, जमींदार वगैरह उसमें आते थे।
दूसरा था मध्यम वर्ग थे, यानी कि एक नया वर्ग उभर के आया था जो छोटे आ, किसान कह लीजिए, थोड़े बड़े किसान थे, व्यापारी थे, जो पढ़ा लिखा वर्ग था वो मध्यम वर्ग के रूप में विकसित हुआ। और तीसरा था निमंतर वर्ग, जिसमें दास या मजदूर इत्यादि या फिर जो बंटाईदार थे, काश्तकार थे, वो इसमें शामिल थे। ओके, यानी कि यहाँ पर जो एक नया वर्ग उभर के आया था वो था मध्यम वर्ग, जो थोड़े पढ़े लिखे थे, जो थोड़े से उन्नति के रास्ते पर आगे गए थे, यानी कि जिनके आर्थिक हालात थे थोड़े बेहतर थे। ओके, तो ये तो हमने बात की कि वहाँ का जो रोमन साम्राज्य था उसको हम दो भागों में बांट सकते हैं, एक तो पूर्ववर्ती साम्राज्य और एक परवर्ती साम्राज्य। पूर्ववर्ती और परवर्ती साम्राज्य की बात करें तो ज़्यादा अंतर नहीं था, ओके, लेकिन समाज की स्थिति में थोड़ा सा बदलाव आया था। उसके बाद बात की जाए कि इस साम्राज्य में भाषा का प्रयोग कैसे किया जाता था, तो उस वक्त दो भाषाओं का प्रयोग किया जाता था। एक तो थी लैटिन भाषा, जिसको लातिनी भी कह सकते हो, लैटिन भाषा थी, और दूसरी थी यूनानी, ओके, ग्रीक भाषा। ठीक, तो दो भाषाओं का इस साम्राज्य में प्रयोग किया जाता था। सिर्फ नाम याद रखने, उससे ज़्यादा आपको डिटेल में कुछ नहीं लिखना या समझना है। उसके बाद एक और बात आती कि उसी समय में एक और साम्राज्य था जो महत्वपूर्ण था। ओके, कौन सा साम्राज्य था? वो था ईरानी साम्राज्य। अब बात आती है कि रोमन साम्राज्य और ईरानी जो साम्राज्य था उन दोनों में अंतर क्या था। ठीक, दोनों में दो महत्वपूर्ण अंतर थे। एक तो ये कि रोमन साम्राज्य जो था वो सांस्कृतिक दृष्टि से ईरान की तुलना में अधिक विविधतापूर्ण था। ओके, क्यों था? क्योंकि ये ज़्यादा विस्तृत था, क्योंकि इसमें यूरोप के देश थे, इसमें अफ्रीका के देश थे, इसमें एशिया के देश थे, बड़ा विस्तृत था। तो इसमें कल्चरल जो वेरिएशंस जो थी सांस्कृतिक दृष्टि से ये ज़्यादा विविधतापूर्ण था, जबकि ईरान था का जो साम्राज्य था वो इतना विस्तृत नहीं था, इसलिए उसमें लगभग एक ही प्रकार की कल्चर थी। ठीक, यानी कि यहाँ से आप दो अंतर निकाल सकते हो, एक रोमन साम्राज्य ज़्यादा विस्तृत था, ये कम विस्तृत था। यहाँ पे सांस्कृतिक दृष्टि से विभिन्नता ज़्यादा थी, जबकि वहाँ पे विविधता कम थी। इसके साथ साथ क्षेत्रों और संस्कृतियां सरकार की एक साझी प्रणाली द्वारा जुड़े हुए थे, जबकि एक और चीज़ की बात करें अंतर की, तो यहाँ पे क्षेत्रों और संस्कृतियां जो रोमन साम्राज्य में थी वो आपस में अलग होकर के भी जुड़ी हुई थी, जबकि ईरानी जो साम्राज्य था तो उसमें इस प्रकार की विविधता की कोई गुंजाइश नहीं थी। ओके, यानी कि बाकी बड़े अंतर नहीं करने में कि एक बड़ा था एक छोटा था, एक में सांस्कृतिक विविधता अधिक थी एक में कम थी, एक एक ही महाद्वीप में फैला हुआ था ईरानी साम्राज्य, जबकि वो तीन महाद्वीपों में फैला हुआ था। तो ऐसे दो या तीन अंतर आप कर सकते हो। ओके, अब उसके बाद एक और चीज़ हमें यहाँ पे समझनी है कि वहाँ की जो शासन व्यवस्था थी, ओके, रोमन साम्राज्य की, उसमें एक सेनेट की बात आई है। सेनेट क्या थी कि वहाँ पे एक संस्था होती थी। ओके, सेनेट यानी कि एक एक करके हम सारी कड़ियों को समझ रहे हैं कि वहाँ की भाषा कैसी थी, वहाँ की संस्कृति कैसी थी, क्या क्या था। तो सेनेट की बात है कि सेनेट क्या थी कि वहाँ की एक संस्था थी जिसने उन दिनों में जब रोम एक रिपब्लिक था यानी कि गणतंत्र था तो उसका सत्ता पर नियंत्रण था। ओके, यानी कि रिपब्लिक क्या होता है? रिपब्लिक वो देश होता है जिसका मुखिया चुना हुआ होता है, यानी कि किसी समय में रोमन साम्राज्य भी गणतंत्र था, यानी कि उसका मुखिया चुना जाता था। अब वो चुनते कौन थे? वो सेनेट चुनती थी। सेनेट एक संस्था का नाम था जिसमें कुलीन और अभिजात वर्ग यानी कि मुख्य तौर पे रोम के जो धनी परिवार थे उनके प्रतिनिधि वहां पर होते थे। और रोम के इतिहास की अधिकांश जो पुस्तकें जो यूनानी और लैटिन भाषा में लिखी है उसमें इन्हीं लोगों के द्वारा लिखी गई और उसमें सेनेट का जिक्र किया गया है कि सेनेट के जो लोग थे वो राजा का और महत्वपूर्ण जो अधिकारी थे उनका चुनाव किया करते थे। तो वो एक संस्था थी। तो इतना याद रखना कि सेनेट एक संस्था थी और ये एक शक्तिशाली संस्था थी। और जब रोमन साम्राज्य रिपब्लिक हुआ करता था तब जो रोमन साम्राज्य उसके मुखिया को चुना जाता था और चुनने की जो दायित्व या जिम्मेवारी जो थी वो जिम्मेवारी सेनेट की होती थी। और सेनेट में कौन होते थे? धनी परिवार के सदस्य थे, उनके प्रतिनिधि हुआ करते थे जो कि सम्राट को चुना करते थे। ठीक, यहाँ तक समझ में आ गया। अब हम बात कर लेते हैं वहाँ की मुख्य शक्ति की। मुख्य जो शक्ति थी वहाँ की सेना थी। सेना की क्या क्या विशेषता थी? तो रोम की अगर सेना की बात करें तो रोम की सेना एक व्यावसायिक प्रोफेशनल सेना थी। ओके, प्रोफेशनल सेना थी जिसमें प्रत्येक सैनिक को वेतन दिया जाता है, यानी कि ऐसा कुछ नहीं था अपने तरीके से कि जैसे आपने देखा कि अगर हमारे उस दौर की बात की जाए तो उस दौर में ये होता था कि हमारे यहाँ पे प्रोफेशनल सेना नहीं थी, इसलिए हम विदेशी ताकतों का इतना अच्छे से सामना नहीं कर पाए। हमारे यहाँ तो ये होता था कि जिस वक्त युद्ध होता था उस वक्त कहा जाता था कि सैनिकों को इकट्ठा कर लो, उसके बाद यही बोलना होता सैनिकों आक्रमण। अब सैनिकों को पता ही नहीं होता कि क्या करना है कैसे करना है, तो वहाँ पे वो मार खा जाते थे। यहाँ की जो रोम की सेना थी वो क्या थी? एक प्रोफेशनल सेना होती थी। ओके, उसमें प्रत्येक सैनिक को वेतन दिया जाता था और न्यूनतम 25 वर्ष तक सेवा करनी पड़ती थी, यानी कि ये सब कुछ कंडीशन अप्लाई थी जो आजकल हम सोच रहे हैं वो चीज़ें उस वक्त बहुत पहले कर दी गई थी। तो ये उसकी बड़ी ताकत थी कि प्रोफेशनल यानी कि ट्रेंड सेना होती थी, उसको फिक्स वेतन दिया जाता था, 25 वर्षों तक उसको सेवा करनी होती, यानी कि यानी कि ट्रेनिंग दी और उसके बाद जब मर्जी वो छोड़ करके चला जाए। एक वेतन भोगी सेना का होना निसंदेह रोमन साम्राज्य की एक सबसे खास विशेषता थी। ओके, यानी कि उस वक्त वेतन दिया जाता था। रोमन साम्राज्य में सबसे बड़ा एकल संगठित निकाय थी वहाँ की सेना। चौथी शताब्दी तक लगभग छः लाख के आसपास सैनिक थे उसमें, और उसके पास निश्चित रूप से सम्राटों का भाग्य निर्धारित करने की शक्ति थी, यानी कि छः लाख की सेना और वो भी प्रोफेशनल सेना जो ट्रेंड थी, तो एक बहुत बड़ी सेना थी। और इसलिए कहा जाता है कि वो वहाँ के सम्राटों का भाग्य निर्धारित करती थी, यानी कि वहाँ के सम्राटों की जो शक्ति थी वो शक्ति वहाँ की वो सेना थी। सैनिक जो थे वो बेहतर वेतन और सेवा शर्तों के लिए लगातार आंदोलन भी करते रहते, यानी कि वो भी अवेयर थे, वो चाहते थे कि और बेहतर मिले, यानी कि और जो कंडीशन थी उसके लिए भी वो अपनी मांगे मनवाने के लिए कई बार आंदोलन भी करते हैं। इस प्रकार के भी हमें विवरण पढ़ने को मिले हैं यहाँ के रोमन साम्राज्य से रिलेटेड जो साहित्य मिले उसमें हमें देखने को मिले।
यदि सैनिक अपने सेनापतियों और यहाँ तक कि सम्राट द्वारा असंतुष्ट होते थे तो आमतौर पे वो आंदोलन भी करते हैं और कई बार ऐसा भी वर्णन हमें पढ़ने को मिला है कि वहाँ पर सैनिक विद्रोह का भी रूप ले लेते थे, यानी कि सैनिक जो थे वो भी संगठित होते थे और उन्हें अगर लगता कि उन्हें दबाया जा रहा है या उनका वेतन कम है तो कई बार वो विद्रोह भी कर देते थे। ओके, तो ये तो बात हुई वहाँ की सेना कैसी थी। तो वहाँ की सेना जो थी वो अनूठी थी, संगठित थी, प्रशिक्षित होती थी, उनको वेतन दिया जाता था और रोमन साम्राज्य की रीढ़ की हड्डी थी, यानी कि रोमन साम्राज्य की जो सबसे बड़ी ताकत थी वो वहाँ की सेना थी। उसके बाद यहाँ पे हम एक विशेष वहाँ के सबसे महत्वपूर्ण सम्राट रहे ऑगस्ट, उसके शासनकाल की हम थोड़ी सी बात करेंगे कि ऑगस्ट का शासनकाल क्या था कि ऑक्टेवियन द्वारा स्थापित जो राज्य था उसको कहा जाता था प्रिंसिपेट। ओके, ऑक्टेवियन ने एक साम्राज्य स्थापित किया था रोमन साम्राज्य में, तो उसको प्रिंसिपेट कहा जाता था। ऑक्टेवियन अब बाद में कि जब उसने प्रिंसिपेट की स्थापना की तो अपने आप को वो ऑगस्ट कहलाने लगा। ओके, यानी कि वो खुद को उन्हीं को ही ऑगस्ट कहा जाता है और वो रोम का प्रथम सम्राट बना। ठीक, यानी कि ऑक्टेवियन है, उन्होंने प्रिंसिपेट एक साम्राज्य की स्थापना की और किस नाम से राजा बना, ऑगस्ट के नाम से वो राजा बना, सम्राट बना और वो रोम का प्रथम सम्राट बना था। यानी कि ये भी एक इंपॉर्टेंट आपका इंपॉर्टेंट नोट हो सकता है टू थ्री मार्कर में कि रोम का प्रथम सम्राट कौन था, उसके बारे में विस्तार से लिखिए। तो ऑगस्ट जो थे वो रोम के फर्स्ट पहले सम्राट थे। ओके, फर्स्ट एम्परर थे। उसने सताईस ईस्वी पूर्व से चौदह ईस्वी पूर्व तक शासन किया था। ऑगस्ट का शासन शांति के लिए याद किया जाता है क्योंकि इस शांति का आगमन दशकों तक चले आंतरिक संघर्ष और सदियों की सैनिक विजय के पश्चात हुआ था। यानी कि ये जो संघर्ष के बाद एक जो शांति का दौर था वो शांति का दौर इस वक्त मिला था कि एक लंबे समय तक शांति बनी रही थी। यानी कि उससे पहले क्या था कि जो एक गणराज्य के तौर पर रोमन साम्राज्य को जाना जाता था, यहाँ पे एक सम्राट के तौर पर ऑगस्ट आते हैं और वो वहाँ के पहले सम्राट बनते हैं। ओके, उसके बाद यहाँ पे एक छोटी सी टर्म दी गई गृह युद्ध, उसकी भी बात की गई, जैसे इसमें कि सदियों तक वहाँ पर गृह युद्ध चले थे, उसके बाद शांति आई थी। तो ये गृह युद्ध क्या होता है? गृह युद्ध होता है कि जब देश है अपने ही देश में सत्ता हासिल करने के लिए जब आपस में संघर्ष हो जाए तो उसे हम गृह युद्ध बोलते हैं। मान लीजिए कि देश के अंदर ही दो गुटों में, दो समूहों में अगर संघर्ष छिड़ जाए तो उसे हम गृह युद्ध कहेंगे। जैसे आपने टेंथ क्लास में पढ़ा है कि श्रीलंका में गृह युद्ध छिड़ गए थे। ओके, गृह युद्ध छिड़ गए थे, यानी कि ऐसे हालात हो गए थे, जो तमिल थे और सिंगली थे उनके बीच में गृह युद्ध छिड़ा था। तो दो ही गुट थे, किस देश के, एक ही देश के थे, तो उसके गृह युद्ध कहा जाता है, सिविल वॉर, यानी कि देश के अंदर ही आपस में युद्ध होना। तो उस वक्त वहाँ पे जो यहाँ पे गृह युद्ध की बात की तो वो इस परिप्रेक्ष्य में दिया गया कि उस वक्त जो अगस्त का काल था उससे पहले एक लंबे समय तक गृह युद्ध जैसे हालात भी बने रहे थे रोमन साम्राज्य में।
उसके बाद जो रोमन साम्राज्य के राजनीतिक संगठन की बात करें तो उसके तीन प्रमुख अंग थे। ओके, तीन प्रमुख अंग कौन से होते थे? एक तो था वहाँ का सम्राट होता था, यानी कि जो कि शक्ति होता था, धुरी होता था। दूसरे होते थे कुलीन या अभिजात वर्ग, उसमें जमींदार आ गए, उसमें जो यूँ कह सकते हैं जैसे सम्राट के विशेष तौर पे जो मंत्री थे, ओके, सहायक जो थे जैसे सेनापति इत्यादि, वो इसमें शामिल होते थे। और तीसरी थी सेना, यानी कि ये तीन प्रमुख राजनीतिक संगठन के अंग होते थे, इन्हीं पर पूरा रोमन साम्राज्य टिका होता था। यानी कि पहला सम्राट, दूसरा कुलीन या अभिजात वर्ग जिसमें जमींदार हो गए, धनी वर्ग हो गए, और यूं भी कह सकते हैं कि सम्राट के जो शाही दरबार के प्रमुख भाग होते थे, विशेष व्यक्ति थे, वो इसमें आते थे। और तीसरी सेना थी जिसके ऊपर, जिसके बलबूते पर इतना बड़ा साम्राज्य खड़ा किया गया था। अब हम थोड़ी सी छोटी सी बात करेंगे कि रोमन साम्राज्य का प्रमुख धर्म कौन सा था। तो रोमन साम्राज्य में हालांकि पहले अगर बात की जाए तो शुरुआती दौर में किसी भी धर्म को विशेष दर्जा प्राप्त नहीं था, लेकिन 312 ईस्वी में जो सम्राट कॉन्स्टेंटाइन थे उन्होंने ईसाई धर्म को राजधर्म घोषित कर दिया था, राष्ट्रीय धर्म घोषित कर दिया था। ओके, तो ये हमें याद रखना है कि किसने घोषित किया, कॉन्स्टेंटाइन ने। कब घोषित किया? 312 ईस्वी में। किस धर्म को राजधर्म घोषित किया? ईसाई धर्म को। ओके, इतना ही हमें जानना है, इसके बारे में और ज़्यादा आपको डीप में नहीं जाना है। उसके बाद रोम साम्राज्य के आरंभिक काल की थोड़ी सी बात कर लेते हैं कि शुरुआत में क्या हुआ, उसके बाद क्या हुआ और अंत में क्या हुआ। रोम साम्राज्य का जो प्रारंभिक काल की अगर बात करें तो रोम साम्राज्य में 509 ईस्वी पूर्व से 27 ईस्वी पूर्व तक गणतंत्र व्यवस्था रही थी। ओके, यानी कि दो चीजें समझ लीजिए कि शुरुआत में जो रोमन साम्राज्य वो 509 ईस्वी पूर्व से शुरू हुआ था और 27 ईस्वी पूर्व तक, यानी कि 509 से 27 ईस्वी पूर्व का जो समय था, इस वक्त तक गणतंत्र शासन व्यवस्था रही थी। यानी कि सम्राट नहीं था, रोमन साम्राज्य था, सम्राट नहीं था। गणतंत्र का अर्थ जैसे मैंने पहले बताया कि जो चुना हुआ शासक होता है, मुखिया होता है, तो उस देश को हम बोलते हैं गणतंत्र। जैसे भारत में राष्ट्रपति देश के मुखिया चुने हुए, तो भारत क्या गणतंत्र है, रिपब्लिक कंट्री है। जबकि जो ब्रिटेन है वो रिपब्लिक नहीं है, क्योंकि वहाँ पे क्वीन एलिजाबेथ है, महारानी होती है, तो वो चुनी हुई नहीं है। जापान में की बात करें तो वहाँ के जो देश के मुखिया होते हैं वो सम्राट होते हैं जो कि चुने हुए नहीं है, तो वो देश भी गणतंत्र नहीं है। तो यहाँ पे चुने हुए मुखिया हुआ करते थे, तो ये गणतंत्र था। प्रथम जो सम्राट थे वो ऑगस्ट थे, जो सताईस ईस्वी पूर्व में बने थे, यानी कि गणतंत्र शासन व्यवस्था का तख्ता पलट दिया था और खुद सम्राट बन गए थे, और उसके राज्य को उस वक्त प्रिंसिपेट कहा गया था। तो ये भी समझना है कि ये आपको थोड़ा सा कंफ्यूज नहीं होना कि बात तो हम बहुत पहले से करें और प्रथम सम्राट बने अब, क्योंकि पहले जो थे वो सम्राट नहीं थे, वो चुने हुए मुखिया हुआ करते थे। और रोमन साम्राज्य के जैसे हमने पहले बात किया कि राजनीतिक इतिहास के तीन प्रमुख अंग होते थे, राजनीतिक संगठन के तीन प्रमुख अंग थे, एक तो सम्राट होते थे, दूसरा अभिजात वर्ग या कुलीन वर्ग, और तीसरा वहाँ की सेना थी।
इस काल में रोमन साम्राज्य प्रांतों में विभाजित था, यानी कि पूरे साम्राज्य विस्तृत साम्राज्य था तो उसको प्रांतों में बांटा गया था, प्रांतों को आगे जिलों में बांटा गया था, तो इस तरीके तरीके से प्रशासन को चलाया जाता था। इसके साथ साथ यहाँ पर कुछ ऐसे जो एविडेंस मिले हैं, जो अवशेष मिले, उसे पता चलता है कि जगह जगह पे सार्वजनिक स्नान गृह बनाए गए थे, जगह जगह पे इस प्रकार के जैसे धर्मशाला हम कहते हैं, सराय बोलते हैं, इस प्रकार के अवशेष मिले, यानी कि उस वक्त जो सम्राट थे वो सार्वजनिक हित के कार्य भी किया करते थे। तो ये प्रारंभिक दौर के हमें कुछ जो सूचनाएं कह सकते हैं कि हमें जानकारी है वो प्राप्त हुई है। उसके बाद प्रथम या द्वितीय शताब्दी की बात करें तो ये जो शताब्दी थी अगस्त के बाद वाला पीरियड जो था उसमें शांति, समृद्धि और आर्थिक विस्तार का काल था, यानी कि इसमें शांति बनी रही थी, खूब उन्नति की थी, प्रगति की थी रोमन साम्राज्य में और खूब आर्थिक विस्तार भी हुआ था। उसके बाद जो तीसरी शताब्दी आई थी, वो जो शताब्दी का काल था वो एक संकट का दौर था रोमन साम्राज्य के लिए, यानी कि यहाँ पे संकट आया। ये ऐसा क्वेश्चन है जो सबसे ज्यादा बार इस चैप्टर में से थ्री मार्कर में पूछा गया है। ओके, तो तीसरी शताब्दी का संकट क्या था ये हमें पता होना चाहिए कि क्या था जो रोमन साम्राज्य के लिए एक बड़ा झटका था, एक ऐसा दौर था जो ठहराव का दौर था कि उस समय राजनीतिक उथल-पुथल और गृह युद्ध का ये समय था। इस दौरान यानी कि राजनीतिक उथल-पुथल भी हुई थी, गृह युद्ध भी हुआ था, यानी कि साम्राज्य के अंदर ही आपस में युद्धों में उलझे रहे थे। तीसरी शताब्दी में तनाव उभरा था जब ईरान के ससानी वंश ने बार बार आक्रमण किया, यानी कि पश्चिम की तरफ से ईरान के ससानी वंश ने आक्रमण किया, और उत्तर की बात की जाए तो वहां से जर्मनी मूल की जनजातियों फ्रैंक, एलमनाई, गोथ है, उन्होंने रोमन साम्राज्य के अलग अलग प्रांतों पर न केवल आक्रमण किया बल्कि कब्जा कर लिया था, यानी कि तनाव तो होना ही था। ओके, गड़बड़ी हो गई, इससे साम्राज्य में अस्थिरता आ गई थी और हुआ ऐसा हाल कि सैंतालीस वर्षों में पच्चीस सम्राट बदल दिए गए थे, यानी कि सैंतालीस इयर्स में 25 राजा बन गए थे। यानी कि एक ऐसा दौर है जो राजनीतिक तौर पर भी उथल पुथल का रहा, गृह युद्ध का भी रहा, और यहाँ पर बार बार सम्राट भी बदलते रहे और साम्राज्य सिकुड़ भी गया था। इसे तीसरी शताब्दी का संकट कहा जाता है। यानी कि तीन समस्याएं थी। इस दौरान गृह युद्ध छिड़ गया, इस दौरान राजनीतिक उथल पुथल का दौर रहा, इस दौरान विदेशी आक्रमण हुए, इस दौरान व्यापार चौपट हो गया, इस दौरान साम्राज्य सिमट गया था, इस दौरान सैंतालीस वर्षों में पच्चीस सम्राट बदल गए थे, इसलिए इसे हम तीसरी शताब्दी का संकट कहते हैं। ठीक, समझ में आ गया ना, इसलिए इसको हम एक तीसरी शताब्दी का संकट माना जाता है रोमन साम्राज्य के लिए। उसके बाद बात आती है कि रोमन साम्राज्य में समाज में आ, समाज कैसा था, साक्षरता कैसी थी, संस्कृति कैसी थी। तो अगर हम समाज के बारे में जानें, उस दौर के बारे में अगर हम समझने की कोशिश करें तो इस साम्राज्य के समाज में एकल परिवार का चलन था। ओके, यानी कि इस आ, हम कई बार ये सोचते हैं कि नहीं पहले तो संयुक्त परिवार ही होते थे, ऐसा नहीं, बहुत पहले रोमन साम्राज्य में एकल परिवार का चलन था। एकल परिवार का अर्थ है कि वह परिवार जिसमें पति, पत्नी और उसके बच्चे रहते थे सिर्फ। साम्राज्य में महिलाओं की स्थिति थी वो काफ़ी अच्छी थी, संपत्ति में स्वामित्व और संचालन में उन्हें कानूनी अधिकार प्राप्त था, यानी कि स्वामित्व में और प्रबंधन में उनको कानूनी अधिकार प्राप्त थे। इस साम्राज्य में अगर साक्षरता की बात करें तो वो काम चलाऊ थी, यानी कि 10% लोग भी पढ़े लिखे नहीं थे। यानी कि साक्षरता कहाँ तक थी कि अभिजात वर्ग के जो लोग थे केवल वही पढ़े लिखे होते थे। इसके अलावा जो निम्न तबका की बात करें, जैसे कि जो बंटाईदार थे, काश्तकार थे, जो मजदूर वर्ग थे, जिनकी निम्न आर्थिक स्थिति थी, वो तबका पढ़ा लिखा नहीं होता था। जो उच्च वर्ग कहेंगे, उच्च वर्ग किसके बेस पे? आर्थिक स्थिति के आधार पे, जैसे अभिजात वर्ग थे, कुलीन वर्ग जो थे, तो वो वर्ग थे, उनमें पढ़ाई का थोड़ा चलन था। ओके, इसके साथ साथ यहाँ पे सामाजिक सांस्कृतिक विविधता की बात करें तो वो ईरानी साम्राज्य की तुलना में काफ़ी ज़्यादा थी। इसका कारण ये था कि विस्तृत बहुत बड़ा साम्राज्य था, तीन महाद्वीपों में फैला हुआ साम्राज्य था, इसलिए यहाँ की कल्चर में वेरिएशंस जो थी, डाइवर्सिटी जो थी वो ज़्यादा थी। ठीक, अब हम यहाँ के आर्थिक विस्तार की भी बात कर लेते हैं कि आर्थिक कंडीशन यहाँ की कैसी थी। तो जो रोम साम्राज्य था उसका आर्थिक ढांचा जो था वो काफ़ी मजबूत, ओके, काफ़ी मजबूत था। बंदरगाह, खाने, खदाने, ईंट के भट्टे, जैतून का तेल निकालने के कारखाने, ये अधिक मात्रा में व्याप्त थी। यानी कि इस प्रकार के एविडेंसेस हमें मिले कि काफ़ी सारी बंदरगाह थी, खाने भी मिली है, खदानें मिली हैं, ईंट के भट्टे मिले हैं, जैतून के तेल के कारखाने मिले हैं, यानी कि बड़े पैमाने पर व्यापार किया जाता था। और उपजाऊ क्षेत्र भी असाधारण रूप से काफ़ी ज़्यादा थी, यानी कि ये वो इलाका था जो काफ़ी उपजाऊ भी था, कृषि की दृष्टि से भी महत्वपूर्ण था। इसके साथ साथ व्यापार भी बहुत अच्छे तरीके से, वेल मैनेज तरीके से था। बैंकिंग व्यवस्था बहुत अच्छी थी, धन का व्यापक रूप से प्रयोग किया जाता था। तरल पदार्थों की ढुलाई कंटेनरों में की जाती थी इस दौर में, जिसे एम्फोरा कहा जाता था। वन मार्कर के लिए इंपॉर्टेंट है। एम्फोरा क्या था कि जो तरल पदार्थ थे उनकी ढुलाई जिन कंटेनरों में उस वक्त की जाती थी उन्हें एम्फोरा कहा जाता था। और स्पेन में उत्पादित जैतून का जो तेल था उसको ड्रेसल ट्वेंटी नामक कंटेनरों में ले जाया जाता था। इस प्रकार के भी हमें कुछ एविडेंसेस मिले, यानी कि आर्थिक जो ढांचा था वो काफ़ी मजबूत था। और इसके अगर हम बात करें कि एविडेंसेस जो मिले हैं वो एविडेंसेस में बंदरगाहें, खाने, कारखाने, इस प्रकार के हमें एविडेंसेस मिले हैं, सबूत मिले हैं, जिसके बेस पे हम कह सकते हैं कि विस्तार, जो व्यापार का विस्तार था वो काफ़ी ज़्यादा था। और वहाँ पे बैंकिंग व्यवस्था बहुत मजबूत थी, धन का प्रयोग किया जाता था और एक प्रॉपर तरीके से व्यापार किया जाता था। तो आर्थिक तौर पर कहें तो जैसे वहाँ की सेना सुदृढ़ थी रोमन साम्राज्य की, जैसे वहाँ की संस्कृति सुदृढ़ थी, वैसा ही वहाँ की अर्थव्यवस्था भी सुदृढ़ थी। उसके बाद वहाँ के जो रोमन साम्राज्य उसमें श्रमिकों का बड़ा योगदान था। यानी कि जैसे हमने बात की, श्रमिक का अर्थ है सीधे तौर पे कि वहाँ पे तीन महत्वपूर्ण भाग थे समाज के। एक तो जो समाज का महत्वपूर्ण भाग था वो सम्राट हो गए, ओके, दूसरे कुलीन वर्ग या अभिजात वर्ग थे, तीसरा जो वर्ग था वो श्रमिक आ जाते थे मुख्य तौर पे, श्रमिक हो गए, काश्तकार हो गए, बंटाईदार हो गए, ओके, जो निम्न वर्ग कह सकते हैं जिनके आर्थिक हालात अच्छे नहीं थे। हालांकि मध्यम वर्ग में भी कुछ लोग शामिल हो गए थे, लेकिन वो मुट्ठी भर लोग थे। तो श्रमिक किस में आते थे?
उस तबके में आते थे जिसकी हालात सबसे खराब थे। तो अब यहाँ पे आपके चैप्टर का काफ़ी बड़ा भाग दिया गया जिसमें श्रमिकों के बारे में हमें विस्तार से बताया गया। तो श्रमिकों पर नियंत्रण कैसे स्थापित किया जाता था कि दासता की मजबूत जड़ें पूरे रामान जो रोमन साम्राज्य उसमें फैली हुई थी, यानी कि दास प्रथा थी उस वक्त, जो लोग थे उनको गुलाम बनाया जाता था, दास के तौर पे उनको रखा जाता था। इटली की जैसे हम छोटा सा एग्जाम्पल जो रोमन रोमन साम्राज्य का भाग था, तो इटली की पिचहत्तर लाख की जो आबादी थी उस दौर में, उसमें से तीस लाख दास थे। तो इससे अंदाज़ा लगा सकते हो कि वहाँ पर दासों की संख्या बहुत ज़्यादा थी। दासों को पूंजी निवेश का दर्जा प्राप्त था, यानी कि दासों को खरीदा और बेचा जाता था, उनका व्यापार खुले तौर पे किया जाता था। जिसके पास जितने दास होते थे उसको उतना ही ज़्यादा धनी माना जाता था। और उच्च वर्ग के जो लोग थे वो श्रमिकों और दासों के साथ बड़ा क्रूरतापूर्ण व्यवहार किया करते थे। ग्रामीण जो लोग थे, जो दास मतलब दास या श्रमिक वर्ग के जो लोग थे, वो ऋण से ग्रस्त होते थे और दासों के प्रति सहानुभूति पर आधारित व्यवहार बिल्कुल नहीं था, बल्कि हिसाब किताब के पर आधारित व्यवहार था, यानी कि एक तरीके से उनके साथ जानवरों की तरह व्यवहार किया जाता था। ओके, यानी कि उन्हें इंसान की बजाय एक वस्तु की तरह ट्रीट किया जाता था, एक वस्तु की तरह उनको समझा जाता था। इसमें एक छोटा सा वर्ड आपके दिया गया है आपके एनसीईआरटी की बुक में, दास प्रजनन की। इससे आप क्या समझते हो कि गुलामों की संख्या बढ़ाने की एक ऐसी प्रथा थी जिसके अंतर्गत जो दासियों और उनके साथ उनके मर्दों को ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे पैदा करने के लिए प्रोत्साहित किया जाता था। ओके, ताकि उनके बच्चे आगे चल के दास बन पाए, तो इसे दास प्रजनन प्रथा बोलते थे। ओके, यानी कि इसका भी छोटा सा वर्णन आपके चैप्टर में किया गया। तो ये तो बात हुई कि दासों की हालात कैसे थे, तो बड़े बुरे हालात थे दासों के या श्रमिकों के। उसके बाद उनसे जुड़ी कुछ समस्याएं भी थी। धीरे धीरे ये प्रथा कमज़ोर होती जा रही थी। इसका कारण था कि दासों से जुड़ी कुछ समस्याएं थी। समस्याएं क्या थी कि रोम में जो सरकारी निर्माण कार्य करवाए जाते थे उनमें मुक्त श्रमिकों का प्रयोग ज़्यादा किया जाता था दासों की बजाय। ओके, इसका कारण यह था कि दास श्रम पर लागत बहुत अधिक होती थी, वो महंगे पड़ते थे, जैसे खाने की व्यवस्था करना, रहने की व्यवस्था करना, तो वो थोड़े से महंगे पड़ते थे। ठीक, इसलिए खुले जो श्रमिक थे उनका प्रयोग किया जाता था। भाड़े के मजदूरों के विपरीत जो गुलाम थे उनको वर्ष भर रहने के लिए भोजन देना पड़ता था, उनके अन्य खर्चे उठाने पड़ते थे, जिससे कि गुलाम श्रमिकों को रखने की लागत बढ़ जाती थी। और जो मजदूर मिलते थे, खुले मुक्त जो श्रमिक मिलते थे, वो सस्ते पड़ते थे, जब मर्जी काम करवाइए, जब मर्जी उनको छोड़ दीजिए। तो इस तरीके से क्योंकि खर्चे अधिक थे, ओके, काफ़ी कुछ खर्चना होता था, इसलिए ये एक तरीके की समस्या थी। धीरे धीरे इसलिए जो लोग थे वो दास रखने से दूर होते गए। ओके, इसके साथ साथ यहाँ पे हमारे चैप्टर में ये भी दिया गया कि श्रम प्रबंधन की वहाँ पे विशेषताएं क्या थी, कि वहाँ पे किस तरीके से श्रमिक जो थे वो महत्वपूर्ण भाग थे रोमन साम्राज्य का, यानी कि उसकी उन्नति में, प्रगति में, तरक्की में बड़ा योगदान था। तो उनको कैसे वो मैनेज करके रखते थे कि दो दास जो थे, शुरुआती दौर में दासों को रखा जाता था, लेकिन क्योंकि दास श्रम महंगा होने के कारण दासों को धीरे धीरे मुक्त किया जाने लग गया, यानी कि जो प्रवर्ती साम्राज्य था उसमें उनको मुक्त किया जाने लग गया।
अब इन दासों या मुक्त व्यक्तियों को व्यापार प्रबंधक के तौर पर नियुक्त किया जाने लगे, यानी कि उनको एक तरीके से जैसे व्यापार है तो उसमें उनको नियुक्त किया जाता था, लेकिन दास के तौर पे नहीं बल्कि मुक्त श्रमिक के तौर पर, खुले श्रमिक के तौर पर। मालिक गुलामों अथवा मुक्त हुए गुलामों को, गुलाम या फिर जो मुक्त हुए गुलाम थे उनको अपनी ओर से व्यापार चलाने के लिए कई बार पूंजी भी दे देते थे, कई बार ये कि पूरा कारोबार तक सौंप देते थे। उन्हें लगता था कि ये ज़्यादा एक तरीके से कि वफादार रहेंगे। ओके, इस तरीके से उनका प्रयोग किया जाता था। मुक्त और दास दोनों प्रकार के श्रमिकों के लिए निरीक्षण सबसे महत्वपूर्ण पहलू था, यानी कि उनको ठीक से ऑब्जर्व किया जाता था कि किस तरीके से वो काम करें, तो इसके लिए छोटे छोटे ग्रुपों में उनको बांट दिया जाता था, यानी कि बीस पच्चीस के ग्रुप में बांट दिया ताकि ठीक से ऑब्जर्व किया जा सके कि कौन काम कर रहा है और कौन काम नहीं कर रहा, कौन काम से चोरी कर रहा है। तो इस तरीके से उनको मैनेज किया जाता था और बीस पच्चीस के ग्रुप के ऊपर एक व्यक्ति को नियुक्त किया जाता था, तो ये, ये सब रिपोर्ट जो थी वो मालिक को दिया करते थे। ओके, इसके साथ साथ यहाँ पे छोटा सा जो वर्णन है वो अश्वारोही का हुआ है, जो वहाँ के सामाजिक वर्ग का एक प्रमुख भाग थे। अश्वारोही क्या होते थे, एक वाइट्स की बात करें, क्या होते थे कि अश्वारोही या नाइट वर्ग थे, ये परंपरागत रूप से दूसरा सबसे शक्तिशाली और धनवान समूह था रोमन साम्राज्य का। ये मूल रूप से ऐसे परिवार से संबंध रखते थे जिन्हें घुड़ सेना में भर्ती होने की औपचारिक योग्यता होती, यानी कि घुड़सवार होते थे और इनको इक्वाइट्स कहा जाता था। ओके, तो ये कौन थे? ये अश्वारोही थे, घुड़सवार होते थे, जो वहाँ की सेना का प्रमुख भाग होते थे और महत्वपूर्ण जो पद थे, प्रशासनिक पद थे, उन पर इनको नियुक्त किया जाता था। इनकी विशेषता क्या थी कि सेनेटरों की तरह अधिकतर जो नाइट थे वो जमींदार होते थे, यानी कि खुद जमींदार होते थे, और सेनेटरों के विपरीत इनमें से कई लोग जहाज के मालिक, व्यापारी या साहूकार भी होते थे, यानी कि व्यापारिक क्रियाकलापों में लगे होते थे। और जनता में भी इनका अच्छा खासा सम्मान था, अच्छी खासी इज्जत थी और इनका संबंध महान घरानों से होता था, यानी कि एक महत्वपूर्ण भाग था ये जो अश्वारोही या इक्वाइट्स थे या नाइट वर्क जो था वो रोमन साम्राज्य का एक महत्वपूर्ण भाग था, जो धनी भाग था और सेना की भी एक मजबूत रीढ़ की हड्डी थी। उसके बाद जो लास्ट हमारा टॉपिक है कि जो रोमन साम्राज्य था, जो इतना महान साम्राज्य था, तीन महाद्वीपों में फैला हुआ था, इसका पतन कब और कैसे हुआ? तो सन 305 में कॉन्स्टेंटाइन का शासन आया था। ओके, कब आया था? 305 में। ठीक, इसी वंश के शासनकाल में रोमन साम्राज्य विभाजित हो गया था, दो भागों में बंट गए थे, एक पूर्वी साम्राज्य और एक पश्चिमी साम्राज्य। 360 में इस साम्राज्य के पतन के बाद जो ये जिस कॉन्स्टेंटाइन का शासन आया था, तो इस वंश के पतन के बाद साम्राज्य धीरे धीरे कमजोर होता गया और पांचवीं सदी तक साम्राज्य का बिल्कुल पतन हो चुका था। पूर्वी रोमन साम्राज्य हालांकि थोड़ा बाद तक बना रहा था, ये चौदह सौ तिरपन तक बना रहा था, लेकिन पश्चिमी रोमन साम्राज्य की बात करें तो पांचवीं सदी के बाद लगभग सा ये गायब हो चुका था। ओके, अब इसके पतन के कई सारे कारण थे। एक तो ये था कि साम्राज्य बंट गया था तो इसकी शक्तियां कम हो गई थी। दूसरे ये था कि राजनीतिक एकता का अभाव था, ये भी राजनीतिक कमजोरी भी थी कि शासक बार बार बदलते रहते थे। इसका गृह युद्ध भी इसके कारण थे, इसके अलावा विदेशी आक्रमण भी इसके कारण थे। तो इस प्रकार के कुछ कारण थे जिसके कारण ये साम्राज्य अंत में पतन की तरफ चला गया था। तो ये था हमारा थर्ड चैप्टर जिसमें हमने रोमन साम्राज्य के बारे में जाना। और आपको लगा होगा कि बस इतनी सी कहानी थी। हाँ, बस इतनी सी कहानी इस चैप्टर में देखिए। और जैसा आपको लगा कि बिल्कुल आसान सा ये चैप्टर था, तो एक्चुअली में ही इतना ही आसान ये चैप्टर है। तो उम्मीद करता हूँ कि आपके सारे कंसेप्ट ठीक से क्लियर होंगे हुए होंगे। अगर आपको ये चैप्टर अच्छा लगा, ये वीडियो अच्छा लगा, तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। आपकी पोल साइंस की सीरीज़ भी चल रही है जिसमें हमने काफ़ी सारे चैप्टर्स कवर कर लिए हैं। ज्योग्राफी की बात करें तो ए बुक हमारी हो चुकी है, टेन चैप्टर्स उसके हो चुके हैं। बी बुक के भी हमारे फोर फाइव चैप्टर्स हैं जिनके most important questions आ चुके हैं। अगर आपने उन सीरीज़ को नहीं देखा है तो आपको प्लेलिस्ट में जाना है। प्लेलिस्ट में आपको class eleventh geography, class eleventh pol science, class eleventh history, इसकी अलग से प्लेलिस्ट मिल जाएगी जहां से आप इन वीडियोज़ को एक्सेस कर सकते हो। आज के लिए बस इतना ही। Thank you, bye bye, have a nice day.